Hello my YouTube friends I am Poornima Singh मैं हूँ पूर्णिमा सिंह और मैं करती हूँ टैरो कार्ड रीडिंग तो नमस्ते वेलकम स्वागत है आपका हमारे चैनल Tarot Poornima फैमिली पर। तो एज अ फैमिली हम ये रीडिंग करते हैं एज अ फैमिली हम ये रीडिंग सुनते हैं, साथ में हील करते हैं, साथ में खुश होते हैं और साथ में रोते हैं। So basically the thing is कि आज मैं आपके लिए जो रीडिंग लेकर के आई हूँ दैट इज़ कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपसे सचमुच में प्यार करते हैं या नहीं करते हैं या बस दिखावा करते हैं। तो क्रिसमस का टाइम है of course bells and drums का टाइम है तो मैंने वही सब रखने की कोशिश करी है। यहाँ पे रखे हैं तीन पाइल। सबसे पहला पाइल है हमारा ब्लू पाइल, ओके। जो नेक्स्ट पाइल है हमारा वो है ग्रीन पाइल और लास्ट पाइल है हमारा सिल्वर पाइल। मैं आपको अभी वक्त दे रही हूँ, आप अपने पाइल को बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल सोच समझ के सेलेक्ट करो। देखिए, अपने पार्टनर के बारे में सोचना है, फिर अपने पाइल को सेलेक्ट करना है। अगर आपको ज़्यादा वक्त लग रहा है, वीडियो पॉज कर लीजिए, फिर आप सेलेक्ट करो, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो मेक श्योर कि आप अपने पाइल को जितना अच्छा सेलेक्ट करते हो उतनी अच्छी आपकी रीडिंग आती है। This is a general reading, किसी की कोई पर्सनल रीडिंग नहीं है। सो प्लीज़ पर्सनल रीडिंग इसे ना समझें, हमेशा याद रखें कि ये जनरल रीडिंग है। अगर आप मेरे से पर्सनली बात करना चाहते हो, पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो, किसी टाइप की हीलिंग कराना चाहते हो, तो आप मेरे WhatsApp नंबर जो कि आपके स्क्रीन पे है उस पर मुझे कॉन्टैक्ट करें। अभी मैं आपको वक्त दे रही हूँ, अपना पाइल सेलेक्ट करें, फिर हम अपनी रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। Okay, so let's get started with our first pile, जो कि है हमारा ब्लू पाइल। देखते हैं कि उनके पार्टनर्स उनको सच में प्यार करते हैं या बस प्यार करने का दिखावा करते हैं। ओके, सो ये हमारा ब्लू पाइल है। जिस भी प्रभु में आप विश्वास करते हैं, यूनिवर्स में विश्वास करते हैं, उनको याद करते हुए हम ये रीडिंग को स्टार्ट कर रहे हैं। सो लेट्स सी कि जिन लोगों ने आ, जो भी कार्ड सेलेक्ट किए हैं, वो जो भी पाइल सेलेक्ट किया उनके लिए क्या आता है। ओके, सो मुझे एक दूरी की एनर्जी कहीं ना कहीं नज़र आ रही है, आप दोनों में दूरियां नज़र आ रही हैं। आ, कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों में बहुत सॉर्ट आउट नहीं हो पा रही हैं, बहुत अच्छी नहीं हो पा रही हैं। Things are not as good as they should be. Okay, and at the same time कुछ ऐसे भी लोगों की एनर्जी आ रही है जो कि बहुत, मतलब कहते हैं ना कि फ्रेंडशिप फ्रेंडशिप वाले जोन में हैं। तो जिन लोगों ने बेसिकली फर्स्ट पाइल, अगर मुझे नीड पड़ी तो मैं और कार्ड्स भी आपके लिए पुल आउट करूँगी। Okay so I am intuitive reader I read very much intuitively तो आप उस रीडिंग को बिल्कुल ध्यान से देखना, समझना कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ। अगर ना समझ आए तो इसमें दोबारा भी आप सुन सकते हो या दूसरे पाइल की भी रीडिंग सुन सकते हो। सो, सबसे पहली और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे आई है ना वो ये है कि आप दोनों में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो फिर सारे ही केसेस को मैं डील करती चलूँगी, सारे ही लोगों के बारे में बताती चलूँगी, क्योंकि general reading है ओके तो कुछ लोगों के बीच में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है वो है एक्सप्रेशन का। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो है वो किसी चीज़ में फंसे हुए हैं, हो सकता है वो बिजनेस में फंसे हों या किसी प्रॉपर्टी इशू में फंसे हों या किसी पुराने लव स्टोरी में फंसे हों या घर के कुछ मुद्दों में फंसे हों but this person is stuck ये पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं मेरे को स्टक नजर आता है। उसकी वजह से इधर से उधर भागते हैं, उधर से उधर भागते हैं। भागते रहने का ये जो प्रोसेस होता है ना, ये इंसान को बहुत टायरसम कर देता है। Okay so a lot of people will say कि मैम हमारे पार्टनर चीट कर रहे हैं। हाँ, कुछ लोगों के पार्टनर ऑफ कोर्स यहाँ पे चीट कर रहे हैं, दे आर क्लियरली चीटिंग, झूठ बोल रहे हैं। कुछ लोगों के पार्टनर चीज़ों को नहीं बताना चाहते, जहां वो स्टक है ना उन चीज़ों को नहीं एक्सप्रेस करना चाहते, जिसके वजह से वो आपसे छुपाने के चक्कर में एक इतनी बड़ी गलती कर रहे हैं जो जिसका रियलाइजेशन उनको नहीं हो रहा है कि कहीं ना कहीं वो रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रहा है। क्योंकि at the end of the day जो चीज़ें हैं, चाहे आपके साथ टेम्परेरी चीज़ें हैं या परमानेंट चीज़ें हैं, आप लोग जैसे भी अपने रिलेशनशिप को देखते हो है तो आपके ही साथ, बट वो चीज़ को वो नहीं समझ पाते हैं। एक डिस्टेंस बना लेते हैं। अगर आप कुछ पूछते हो वो नहीं समझा पा रहे हैं तो एक डिस्टेंस बना लेते हैं, उन लोगों के साथ जा कर के जुड़ जाते हैं जो लोग उनको लगता है कि उनके अपने हैं। सी, अपना कोई खून से नहीं होता है, ओके अपना हर वो इंसान होता है जो आपसे मेंटली इमोशनली कनेक्ट कर सके। तो अगर उनका कोई ऐसा दोस्त है, परिवार है, उसके पास चले जाते हैं। एट द सेम टाइम आपके साथ बहुत सारे लोगों के रिलेशनशिप में कॉर्डियल रिलेशनशिप मुझे दिख रहा है। सी, जिन लोगों ने फर्स्ट पाइल सेलेक्ट किया उसमें दो टाइप के लोग हैं। एक वो लोग हैं जिनका रिलेशनशिप तो भाई एकदम लाइक ना डेड एंड पे खड़ा है किसी के वजह से, और एक वो लोग हैं जिनमें दूरियां आ रही हैं, मजबूरियां आ रही हैं, इश्यूज आ रहे हैं। तो मैं दोनों लोगों के लिए रीड करूंगी, आपको ध्यान से थोड़ा सा सुनना पड़ेगा।
सी जो भी होगा लास्ट में, इस रिलेशनशिप में जो भी होगा, वो डिवाइन के मर्ज़ी से होगा और अच्छा होगा। आप ये नहीं कह सकते हो। सो, आप ये नहीं सोच सकते हो कि जो हो रहा है गलत हो रहा है गलत नहीं हो रहा है। आपके साथ जो भी हो रहा है डिवाइन की मर्ज़ी से हो रहा है। सी जिनके रिलेशनशिप में डिस्टेंस आ रखा है जिनके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ रखी हैं उनको तो मैं सबसे पहले कहूँगी कि एक दूसरे से ये जो आपने डिस्टेंस बना रखा है चाहे आपके पार्टनर ने ही क्यों ना बना रखा हो आई टोटली एक्सेप्ट कि आपके पार्टनर ने बना रखा है इस पे आप क्या कर सकते हो। मगर कोशिश कीजिए कि वो डिस्टेंस आप दोनों के बीच में कम हो कम्युनिकेशन बढ़े। और जब आप कम्युनिकेशन कर रहे हो तो इसके बारे में कम से कम लोगों को पता चले। एंड स्पेसिफिकली अगर आप कम्युनिकेशन uh, करना चाहते हो सपोज़ आप मैरिड हो अनमैरिड हो इररिस्पेक्टिव ऑफ़ that मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि घर के बाहर जैसे गार्डन एरिया हो गया, कोई कैफ़े हो गया, कुछ ऐसी सी जगह पे जा करके कम्युनिकेशन करना आप लोगों के लिए ठीक रहेगा। Okay so everything that is happening is because of the divine जो खुदा आपके लिए चाहता है, जो भगवान आपके लिए चाहता है, वो आपके साथ हो रहा है। ऐसा नहीं है कि ये कोई ऐसी चीज़ है जो आपके साथ हो रही है एंड आप नहीं चाहते हो या आपके लिए गलत है। अगर आपके रिलेशनशिप में डिस्टेंस वाले केस में हो तो एक समय है जब आपको वो सिखा के जाए, जाएगा कि भाई रिलेशनशिप में डिस्टेंस कैसे कम किया जा सकता है। हो सकता है कि आगे आपको इसकी ज़रूरत पड़े तो बाय ग्रेस ऑफ़ गॉड अभी ही आप वो सीख लोगे। और जिन लोगों का रिश्ता एंड हो रहा है ना, उनके लिए भी ये अच्छा ही है। सी अब मैं ऐसा बोलूँगी तो आपको ऐसा बुरा लगेगा। general reading है, बात का ध्यान रखना ज़रूरी नहीं है कि आपके साथ रेजोनेट करे, हो सकता है आपका रिश्ता ना एंड करे। मगर जिनका एंड हो रहा है, जिनको पता चल रहा है कि भाई ये तो खत्म ही पे है, ना दुआ काम कर रही है ना दवा काम कर रही है, तो दुआ लगाना कभी भी मत छोड़ना, याद रखना देर है अंधेर नहीं। मगर अभी के लिए हो सकता है कि ये इम्पोर्टेंट हो, हो सकता है कि ये पर्सन जो आपके लाइफ से जा रहा है, ये सारी चीजें आपके लाइफ में खराब करके जो निकल रहा है, ये कहीं ना कहीं आपके लिए नीडेड हो, आपके मेंटल पीस के लिए नीडेड हो या आपके खुद के लिए नीडेड हो। Okay so everything that is happening is एक समय के बाद आप देखोगे कि एक समय के बाद सब कुछ जो है वो सॉर्टेड होता जा रहा है। ओके सो मैंने पहले ही आपको बोला था कि मैं बहुत ज़्यादा इंट्यूटिवली रीड करूंगी। ओके सो ऐसा है ना कि इस पर्सन के अंदर की चीज़ें निकलवाओ, अंदर की चीज़ें जो इस पर्सन ने अपने अंदर भर रखी है, जो दुनिया वालों ने भर दी है इनके अंदर, कोई ठीक नहीं है कि आप दोनों ने अपना रिलेशनशिप काफ़ी अच्छा रखा हो, काफ़ी सही रखा हो, बावजूद इसके चीज़ें लोग अच्छी चीज़ों को डिस्ट्रॉय करने में ज़रा भी समय नहीं लेते हैं। आपकी अच्छी गाड़ी है, अच्छा घर है, तो ऑफ कोर्स पीपल, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जेलस होते हैं। तो एक अच्छे रिलेशनशिप को भी देख करके लोग जेलस होते हैं। झगड़ा, झंझट, मिसअंडरस्टैंडिंग। आपको पता है आपकी रिलेशनशिप में मुझे जो सबसे स्ट्रॉन्ग वाइब आ रही है वो ये आ रही है कि दिक्कतें कहीं ना कहीं आपसी होने से ज्यादा, मतलब आपस में दिक्कतें होने से ज्यादा जो दिक्कत है आप लोगों की वो बाहरी है। उसको अगर सही किया जाए तो रिलेशनशिप काफी हद तक सही हो सकता है, चीजें सही हो सकती हैं। ऐसा नहीं है कि रिलेशनशिप सही नहीं हो सकता है, बिकॉज एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद ये पर्सन आपके बिना तो वेट करने लगता है आपका। ओके, बट अभी आप दोनों के बीच में ना इतने झगड़े, इतने झंझट, इतने इश्यूज, इतने प्रॉब्लम्स आ रखे हैं कि आप लोगों को खुद नहीं समझ में आता होगा कि ये सब कुछ का सोल्यूशन निकले तो निकले कैसे। ब्लेम गेम बंद करो। Okay, the thing is very sorted. आप जीते किसी रिलेशनशिप में या वो पर्सन जीते किसी रिलेशनशिप में, अगर रिलेशनशिप आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो झगड़े को जाने दो, अगर झगड़ा आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो रिलेशनशिप को जाने दो। अगर ये पूरा सिचुएशन टॉक्सिक होता जा रहा है then I would really suggest you कि आप इससे एक थोड़ा सा गैप लो। ओके, सो बेसिकली अभी अगर मैं कहूँ ना कि ये पर्सन आपसे प्यार करता है या नहीं करता है, तो इसमें एक सबसे बड़ी बात है कि अभी एनर्जीज काफी मुझे ज्यादा डिस्टर्ब नजर आ रही है, काफी प्रॉब्लमैटिक नजर आ रही है। ये पर्सन आपको एक ऐसे फेज में रखा है जहां पे आप वेट कर रहे हो, आपको पता नहीं है कि कल क्या होगा। अ, सुनहरे हसीन सपने, सी सपनों, सपने देखने में दिक्कत नहीं है, दिखाने में दिक्कत नहीं है। द थिंग इज वेरी, ये कि अगर सपने दिखाते हो ना तो भाई सपने पूरे करने का कोई एक, एक, एक तो स्टेप लो, वो स्टेप मुझे नजर नहीं आ रहा। अंदर ही अंदर बातें रख के क्या फायदा, पावरलेस फील करके क्या फायदा। इनको बहुत टाइम पे लगता है कि मेरा कंट्रोल नहीं है रिलेशनशिप पे। अरे आपका कंट्रोल नहीं है तो किसका कंट्रोल है? दो बंदों का रिलेशनशिप होता है और उस दो बंदों में मतलब ऐसा थोड़ी हो सकता है कि आपका कंट्रोल नहीं है उसका कंट्रोल नहीं है, ऐसा नहीं होता है। Okay, and do not let other people come in your relationship. See, a lot of people, too many cooks spoil the food. बहुत सारे जब कुक बनाते ना एक ही खाना, तो उस खाना गड़बड़ होना ही होना है। तो वही आपके साथ भी हो रहा है कि बहुत सारे लोगों को इंटरटेन करोगे ना, बहुत सारे झगड़े। अभी छोड़ दो कौन क्या बोलता है कौन क्या नहीं बोलता है। कोई अगर आपको सही गाइडेंस दे सकता है तो आप उसके पास जाओ, हर किसी के पास मत जाओ। वो आपको एक और टॉपिक दे देगा, हाँ झगड़ा तुम्हें पता उसने ऐसा ऐसे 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 दिन किया था। अब इतनी छोटी छोटी बातों को अगर लेके बैठोगे ना तो बड़े लफड़े हो जाएंगे।
चीज़ें छुपा रहे हैं आपके पार्टनर, चीज़ें छुपा रहे हैं। मैनी एट टाइम्स ऐसा भी कुछ सिचुएशन बनता है आप दोनों के बीच में कि चीज़ें एंड होने को आ जाएं। डिस्टेंस, डिस्टेंस तो एकदम मत रखो। अगर आप किसी भी तरीके से दूर हो, जॉब के लिए, इसके लिए, उसके लिए, भाई बार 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 जाके विजिट करो, टाइम निकाल के विजिट करो, जैसे भी विजिट करो, love above everything. Okay, emotional health नाम की एक चीज होती है। अगर इमोशनली आपको अच्छा लग रहा है तो that is good. Third party situation से एकदम बाहर हो, बिल्कुल लोगों को बाहर रखो अपने रिलेशनशिप से। जिनका रिलेशनशिप एंड हो रहा है, मैं बता देती हूँ किसी ना किसी की वजह से एंड हो रहा है, उस पर्सन पे ध्यान दीजिए। ओके, एंड जो हो रहा है वो अच्छे के लिए हो रहा है। लास्ट में, अभी तो नहीं, जब हम कष्ट में रहते हैं ना तो हमें लगता है कि भगवान हमें इतना कष्ट क्यों दे रहा है, हमारे क्या कर्मा खराब हो रखे हैं। मगर लास्ट में आपको रियलाइज होगा कि आपके कोई कर्मा खराब नहीं हो रखे हैं। ये जो भी होगा, ये जुड़े या टूटे, ये आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि दो केस हैं, कुछ लोगों का जुड़ जाएगा, कुछ लोगों का टूट जाएगा। Okay, so this is one thing. तो जो होगा अच्छे के लिए होगा। इस फेथ को रख करके, इस बिलीफ को रख करके आपको आगे बढ़ना अपनी जिंदगी में, आपको चीजें करनी है अपने जिंदगी में। आई होप कि आपको मेरी रीडिंग पसंद आई हो। ये एक general reading है, आपको रेजोनेट हुई होगी, बहुत लोगों को नहीं भी रेजोनेट हुई होगी। आप कोई दूसरा वीडियो देख सकते हो मेरे चैनल पे जा करके। एज अ फैमिली मैं आपको जितना सपोर्ट कर सकती हूँ मैं करूँगी। अगर आप personal reading लेना चाहते हो, हीलिंग कराना चाहते हो, लव लाइफ में बहुत इश्यूज आ रहे हैं, तो आप मेरे पास आ सकते हो। मेरा नंबर आपके स्क्रीन पे है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। नमस्ते, अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें, हैप्पी रहें, पॉजिटिव रहें। देखो जिंदगी में जितनी भी प्रॉब्लम्स आए ना, सब सॉर्ट आउट हो जाएंगी, बस चीजें हैं जो करनी पड़ेंगी। ओके, बैठे बैठे खाना नहीं बनता, वैसे ही बैठे बैठे इमोशनल हेल्थ भी ठीक नहीं होता। ओके, तो नमस्ते, अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें, take care, see you soon, see you again, bye bye. So now we'll go on to our next pile, that is our green pile. किसी दिन देखिए, so there is a lot of Santa coming in the town, और हम तो सबसे ज़्यादा सेलिब्रेट कर रहे हैं भाई, हम टैरो वाले लोग तो सेलिब्रेट कर रहे हैं, मैं तो सेलिब्रेट कर रही हूँ, औरों का पता नहीं। ओके, तो Santa coming in the town and we have a reading कि आपके पार्टनर आपको प्यार करते हैं या नहीं। ओके, सो खतरनाक रीडिंग है, ऑफकोर्स बहुत लोगों के लिए डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल होगा, बट ठीक है, fine. Little bit of reality check is always needed and always important, and it is not bad if we see कि that person loves us और not loves us. हाँ, जानना भी तो जरूरी है ना भैया, प्यार करते हो या नहीं करते हो, या बस हमारा समय और तुम्हारा अपना खुद का समय खराब कर रहे हो। अरे बाबा, किसको चुन लिया आपने, किसको चुन लिया जो डिसीजन नहीं लेता है।
So I'm not taking reverse cards, okay? So I'll make sure कि I'll not take reverse cards. Okay, I hope you can see all the cards. Okay, so जगह थोड़ी छोटी है, कार्ड्स थोड़े ज़्यादा हैं। मज़े मज़े में रीडिंग हो जाए, मज़े मज़े में सच दुख सब पता चल जाए, असली असली रीडिंग हो जाए, और कुछ नहीं चाहिए ज़िंदगी से। बाकी हीलिंग तो करते रहेंगे, जब तक हम हैं तब तक क्या गम है। Okay, so okay let's start. So basically the thing is कि आपने जिस पार्टनर को सेलेक्ट करा ना, बड़ा डाइसी लड़का है या लड़की है, बहुत डाइसी, मतलब लिटरली आपने अपने लाइफ में एक ऐसा पर्सन सेलेक्ट कर लिया है जो बहुत सोच सोच के डिसीजंस लेता है। अब इनके साथ प्रॉब्लम क्या है ना कि इनको पास्ट की भी चीजें चाहिए, प्रेजेंट की भी चीजें चाहिए। अब हर हाथ में लड्डू तो किसी को भी नहीं मिला भगवान के अलावा, ठीक है। So this person basically is, मेरे को एक वाइब आ रही है, ओके। सो मेरे को जो भी इंट्यूशन आएगा, जो भी मेरे मन में आएगा, मैं आपको बताऊंगी, ओके। जो भी मन में आएगा मैं, मैं आपको एकदम खुला बताऊंगी, आप एकदम खुला सुनना, एकदम रियलिटी सुनना, कोई बटरिंग वटरिंग नहीं करूंगी, अभी बता देती हूँ। तो अगर, अगर आप पॉजिटिव पॉजिटिव सोच रहे हो तो नहीं, मैं पॉजिटिव जो आएगा पॉजिटिव बोलूंगी, नेगेटिव जो आएगा नेगेटिव बोलूंगी, एकदम मन शांत करके सुनना। general reading है तो ज्यादा टेंशन भी ना ले लेना भाई, ओके। तो आपने ना एक ऐसा पर्सन को चुन लिया जिसको बिल्कुल ना कंफर्ट चाहिए, ओके। ना ये छोड़ना है ना वो छोड़ना है, भाई तुम कुछ भी ना छोड़ोगे तो कैसे चलेगा, ओके। ये भी चाहिए वो भी चाहिए, आप भी चाहिए, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, काम भी चाहिए, पैसा भी आता रहना चाहिए, सब होता रहना चाहिए, सब होता रहना चाहिए, ओके। सो दिस पर्सन, अगर आप इसको कोई डिसीजन लेने बोलते हो तो ये डिसीजन नहीं लेंगे, क्योंकि ये डिसीजन इसलिए भी नहीं लेंगे क्योंकि इनकी इन, इनको ऐसा लगता है ना कि मेरा एक नाम है या मेरे परिवार का एक नाम है, वो नेम कहीं डूब ना जाए, कश्ती के साथ कहीं नीचे ना चली जाए, फलाना ढिमकाना, ये सारी चीजें उनको लगती हैं, जिसकी वजह से आपके रिलेशनशिप में भैया आप बहुत रो चुके हो, बहुत रो चुके हो, बहुत आंसू बहा चुके हो, तो एक अच्छा हैंकरचीफ खरीद लो। आप ये मत सोचना कि मैम मजाक उड़ाती हैं, मैं मजाक नहीं उड़ाती, मैं हंसी खेलते मैं चाहती हूँ कि आपकी रीडिंग आपको डिलीवर हो, ताकि आप भी रीडिंग लेने के बाद ना खुश हो करके जाओ, मजाक नहीं उड़ाती।
I have been through all the problems. I have personally felt all the problems, so I can feel what you feel. Okay. कैसा लगता है? I can totally relate कि जब आप रातों में सो नहीं पाते हो अपने पार्टनर के बारे में सोच करके तो कैसा महसूस होता है। तो एक अच्छा हैंकरचीफ खरीद लो, अब जब भी रोना है तो रोना ही है अभी, अभी इसके लिए तो रोना ही है, क्योंकि ये पर्सन तो डिसीजन लेने से रहा, ये पर्सन डिसीजन नहीं लेते हैं, डिसीजन डिलेज करते हैं, काफ़ी डिले करेंगे रिलेशनशिप में। पर्सन भाई तुम डिसीजन डिले करते हो, कुछ लेते नहीं हो, कुछ बोलते नहीं हो, कुछ बताते नहीं हो, ना आगे बताते ना पीछे बताते, कभी हाँ कभी ना, कभी कम्युनिकेशन कभी नो कम्युनिकेशन, कभी तो इतना प्यार कि आपको लगेगा कि इससे ज़्यादा प्यार मेरे को कोई दे ही नहीं सकता, कभी इतना कम कि आपको ऐसा लगेगा तू है ही क्यों मेरे ज़िंदगी में। ओके, कभी इस, इतना इमोशनल ओपन अप हो जाएंगे। सी द थिंग इज कि जब आप दोनों बात करते हो तो there is a lot of energy, lots and lots of energy. मतलब जब बात करते हो तो ऐसा लगता है कि भाई धरती पे दूसरा कोई है ही नहीं। ओके, मगर जब एक्शन लेने की बात आती है तो बंदा कुछ करता ही नहीं है या बंदी कुछ करती ही नहीं है। तो ये बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर कोई आपको सपने दिखा रहा है ओके, कि वो आपके लिए ताजमहल बनाएगा, तो भाई ताजमहल मत बनाओ, ईंटें तो खरीद लो ताजमहल के पहले। तो वो चीज़ है, emotionally I can feel a lot of energy. आपको इस पर्सन से बहुत इमोशनल कनेक्ट फील होता होगा, इस पर्सन को आपसे बहुत इमोशनल कनेक्ट फील होता होगा। बट जब बात शादी पे आती है या जब अगर आप शादीशुदा हो तब बात आती है, देन द थिंग इज कि मेरे घर में, मेरे संसार में, मेरे ये में, मेरे कास्ट में, मेरे रिलीजन में, मैं रिलीजन कास्ट कुछ फॉलो नहीं करती हूँ, मैं ह्यूमैनिटी फॉलो करती हूँ, to be very frank. Okay, तो उनका कहना है ऐसा कि मेरे ऐसे सिचुएशन में मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगी, या ऐसा कैसे होगा, वैसा कैसे होगा, तो चीज़ें इनके मन में। सो दिस पर्सन बेसिकली इज कि मेरे सोसाइटी के लोग क्या सोचेंगे या मेरे परिवार के लोग क्या सोचेंगे, मेरे फैमिली ग्रुप के लोग क्या सोचेंगे, इन सारी चीज़ों में इस पर्सन का ना माइंड बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा। और ये चीज़ ना आपको बहुत पिस ऑफ करेगी, बिकॉज आप दोनों का प्यार है, ऑफ कोर्स ये पर्सन आपको प्यार तो करता ही है, तो आप दोनों का प्यार है, प्यार होने के बावजूद ये पर्सन एट द एंड ये आपको ऐसा दिखाते भी हैं कि भाई मैं कुछ भी कर सकता हूँ या मैं कुछ भी कर सकती हूँ, मगर ये पर्सन जो है ना वो कहीं ना कहीं मुझे बहुत ज़्यादा फैमिली कंट्रोल में नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से ये बहुत कंफ्यूज्ड है, ये चूज़ नहीं कर पा रहे हैं कि ये इनको क्या करना चाहिए, क्या एक्शंस लेने चाहिए, क्या डिसीजंस लेने चाहिए। आप दोनों में से कोई एक डिवोर्स ही हो सकता है, कुछ कोर्ट केसेस हो सकते हैं, कुछ इश्यूज हो सकते हैं कोर्ट टाइप के, जिनके वजह से आप लोग काफ़ी ज़्यादा मुझे फंसे हुए नज़र आते हो। कुछ इश्यूज हो सकते हैं डिवोर्स टाइप के रिलेटेड कि भाई डिवोर्स लेना है, देना है, या डिवोर्स चल रहा है, या डिवोर्स की बातें हो रही हैं, इस टाइप का मुझे कुछ नजर आता है। So this person basically loves you, ये बात एकदम सही है। एंड आपने भी उनको वो लव रेसिप्रोकेट किया है, आपने भी वो लव इनको वापस किया है। ऐसा नहीं है कि आपने लव इनको वापस नहीं किया, फिर भी बहुत सोचता, ओवर थिंकर पर्सन है भाई, बहुत सोचने वाले लोगों में से है और उसके वजह से आपका लव लाइफ जो है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब्ड और बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक चल रहा है, बहुत अप्स एंड डाउन्स चल रहे हैं। इनको एहसास नहीं होता है कि कितनी दिक्कतें आ रही हैं, मगर एक्चुअली दिक्कतें आ रही हैं, एक्चुअली एक्चुअली इश्यूज आ रहे हैं, बिकॉज चार लोगों से पूछ करके काम करते हैं, बार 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 फैमिली का बहाना, बार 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 फैमिली की चीजें। आ, हो सकता है आप लोगों के बीच में, see basically the thing is कि बहुत लोगों के बीच में कास्ट का इशू है, रिलीजन का इशू है, एज का इशू है, चीजें समहाउ सोसाइटी के टर्म्स में फिट नहीं हो रही हैं, ओके, या हिडन रिलेशनशिप है जिसके वजह से ये खुल के अपने लव को आपके लिए प्रेजेंट नहीं कर पाते हैं। ये पर्सन ऑफ कोर्स जब लव की बात आएगा तो आपके लिए आएंगे, चीजें करेंगे, लेकिन जब सोसाइटी के सामने चीजें करने की बात आती है तब मुझे ये बहुत ज्यादा पीछे नजर आते हैं। अब आपके लिए ये रिश्ता बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने इस रिश्ते को बहुत वैल्यू करी है एंड ऑफ कोर्स आप इस रिश्ते को जाने नहीं देना चाहते हो। आप इस रिलेशनशिप के साथ चाहते हो कि भाई चीजें सही चले, जजमेंट हो, सही जजमेंट हो। जो लोग कोर्ट केसेस में फंसे हैं ना, फिर उनके लिए तो अलग पूरी रीडिंग होगी, ओके। बट अदरवाइज अगर आप मेरे से पूछते हो कि क्या ये पर्सन APSE pyar karta hain, हाँ ये पर्सन APSE pyar karta hain, बट क्या ये क्यों एक्शन नहीं ले रहा है? क्योंकि ये कंफ्यूज्ड है। ये पर्सन एक्शन नहीं ले पा रहा है क्योंकि ये कंफ्यूज्ड है, मैं किसको चुनूं, मैं सोसाइटी को चुनूं या मैं आपको चुनूं, ओके, मैं क्या करूं, मेरा अपना सोशल सोशल स्टेटस देखूं या मैं अपने लोगों को देखूं, ओके, मैं अपने प्यार को देखूं या मैं अपने आ, आ, और लोग जो हैं उनके लाइफ में उनको देखूं। तो ये जो जद्दोजहद उनके जिंदगी में चल रही है ना, इसकी वजह से ना वो आपको जाने देने जान पा रहे हैं, ना वो खुद एक डिसीजन पे पहुंच पा रहे हैं। यही पूरा सिचुएशन है, यही पूरी चीज है। बहुत up down up down up down up down करेंगे, बट देखिए एक्शंस लेंगे। जब पर्सनल आपके और उनके बीच की बात है, आप दोनों का रोमांस अच्छा है, आप दोनों का लव अच्छा है, आप दोनों का कम्युनिकेशन अच्छा है, एक दूसरे के साथ इसलिए नहीं जुड़े हो क्योंकि कोई सुंदर है या कोई पैसे वाला है। आप एक दूसरे के लिए इसलिए जुड़े हो because एक दूसरे के साथ मन मिलता है। दिक्कत आ रही है समवेयर, कुछ परिवार वरिवार का इश्यूज मुझे नजर आ रहा है, कुछ सोसाइटी के इश्यूज मुझे नजर आ रहे हैं, कुछ ऐसा है जो आपके पार्टनर के माइंड में चलता है कि मैं ये करूँ तो सही होगा या नहीं होगा। Okay, and at the same time वो नहीं जाने देना चाहते हैं आपको, वो नहीं जाने देना चाहते हैं। See I can see somebody, कोई ऐसा है जो आपकी ना रिलेशनशिप पे नेगेटिव तरीके से नजर रखता है मगर रहता बड़ा पॉजिटिव है। आपको ऐसा दिखाएगा ना जैसे वो दुनिया का सबसे पॉजिटिव बंदा है, मगर वो ना बहुत नेगेटिव तरीके से आपके ऊपर नजर रखे हुए है और वो कंफ्यूजन बहुत बनाता है। तो आपके पार्टनर ना एकदम तराजू पे खड़े हैं, बीच तराजू पे, इधर जाऊँ उधर जाऊँ उधर जाऊँ उधर जाऊँ, तो अभी आपको वेट करना पड़ेगा। So talking about love, of course this person loves you, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। तो अगर प्यार पे डाउट कर रहे हो तो मत करना, because this person loves you. I hope आपको मेरी रीडिंग पसंद आई होगी। अगर आप में से हीलिंग, रीडिंग, पर्सनल रीडिंग कुछ भी लेना चाहते हो तो आप मेरे WhatsApp नंबर पे मेरे से कांटेक्ट करो। मैं आपके प्रॉब्लम्स को जहाँ तक हो सके सॉल्व करूँगी और आपको आपके स्टेट से हील करने की कोशिश करूँगी। Okay, may the divine guide you to the best reader that suits you. Okay, so I hope कि आपको मेरी रीडिंग पसंद आई हो। लाइक करना, लाइक किए बिना मत जाना। ओके, मेहनत करती हूँ मैं इस वीडियो पे, तो हक से आपसे लाइक मांगती हूँ। As a reader, as a elder sister, as a spiritual person, मैं आपसे एक लाइक मांगती हूँ ताकि ये वीडियो आगे आगे तक जा सके, लोग हेल्प कर सके। दुखी रीडिंग सुन सुन के, मतलब सी सही रीडिंग सुनो, दुखी रीडिंग भी सुननी है ना तो सही सुनो और फन में सुनो, मजे में सुनो। भाई हम अपनी जिंदगी को ना खुशी में काटेंगे, चाहे कितने भी गम आ जाएं। Okay, so on that note, नमस्ते, नमस्कार, अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें, take care, see you soon, see you again, bye bye. So let's go on to our last pile, that is our this pile. ये घंटी वाली पाइल गिर गिर के आएगी। ओके, सो लगता है कि अभी क्रिसमस में इसे पाइल में आने का मन नहीं है, क्रिसमस ट्री पे ही रहने का मन है। तो फन फन में रीडिंग करूंगी, जनरल रीडिंग है, किसी की कोई पर्सनल रीडिंग नहीं है। आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं या नहीं, इस बात की रीडिंग है। ओके, सो ऑफ कोर्स, हाय, और क्या चाहिए? थर्ड पाइल किन लोगों ने सेलेक्ट किया है? जिन लोगों ने भी थर्ड पाइल सेलेक्ट किया, प्यार तो है और प्यार में बहुत प्रॉब्लम्स भी हैं, मगर प्यार तो है भाई। देखो प्यार अगर है तो फिर कोई टेंशन नहीं है, फिर प्रॉब्लम्स तो ठीक है। गालिब ने कहा था आग का दरिया है, डूब के जाना है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इश्यूज नहीं है। So talking about love, मुझे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की भी फीलिंग आ रही है। बहुत सारे लोग यहाँ पे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हो सकते हैं, या उनके पार्टनर ने किसी और से शादी कर ली है जिससे वो प्यार नहीं करते हैं, मगर अब से करते हैं। Okay, so talking about your partner कि क्या वो आपसे प्यार करते हैं या नहीं करते हैं, ऑफ कोर्स ये आपसे प्यार करते हैं और करते ही रहेंगे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहली चीज़ है कि आपके पार्टनर आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। सी, इस रिलेशनशिप में, रिलेशनशिप को आप लोगों ने जितने अच्छे से बिल्ड कर रखा है, जितने अच्छे से बना रखा है, जितने अच्छे से चीज़ें कर रखी हैं, जो लेवल ऑफ रोमांस है, जो लेवल ऑफ कन्वर्जेशन है, बात करना है, कम्युनिकेशन है, बहुत ही अच्छा है। आप लोगों का रोमांस बहुत ज़्यादा पैशनेट है, चीज़ें आप लोगों के लिए न्यू बिगनिंग पे जाएंगी। बस जिस हिसाब किताब का ये रिलेशनशिप है ना, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कंट्रोल वाला रिलेशनशिप है, बहुत ही लव वाला रिलेशनशिप है। आई कैन सी कि मुझे लगता है कि आप दोनों ट्विन फ्लेम्स हो सकते हो, सोलमेट हो सकते हो, हैप्पीनेस हो सकता है, एक दूसरे के साथ शादी करना चाहते हो, शादी कर रही हो, या कुछ ऐसा सा सिचुएशन आप दोनों के बीच में चल रहा है कि भैया हमें शादी करनी है, हमें आगे बढ़ना है क्योंकि हम प्यार करते हैं और प्यार करते हैं तो भाई न्यू बिगनिंग तो करेंगे ही करेंगे, चाहे दुनिया इसमें कितनी भी नाराज हो, चाहे दुनिया इसमें कितनी भी वो हो। एंड दिस इज लाइक ठीक है, फाइन, प्यार तो प्यार होता है, everything is fair in love and war, and I totally believe कि डू एज यू प्लीज। बस किसी को ना दुख मत दो, किसी को परेशान मत करो, और अपने ज़िंदगी में वो करो जो आपको खुशी देता है, जो आपको हैप्पीनेस देता है, जो आपको अच्छा फील कराता है, वो चीज़ें करो। तो of course here I will say, अब यहाँ पे एक बात ये है ना कि आपको अपने रिलेशनशिप में बहुत क्विक डिसीजंस लेने पड़ेंगे। अगर आप डिले करोगे डिसीजंस में तो आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आएंगे। तो ऐसे बड़े बड़े प्रॉब्लम्स, बहुत बड़े बड़े प्रॉब्लम्स आपने झेले हैं, बहुत लोग अभी झेल भी रहे होंगे तो कहेंगे मैम अभी तो हम झेल ही रहे हैं। हाँ झेल रहे होंगे, कोई बात नहीं, नई सुबह आएगी, दिस ऑलवेज अ नई सुबह, और जो नई सुबह आएगी वो नया स्टार्ट लेके आएगी, वो एक ऐसे जर्नी को स्टार्ट करेगी जो आपने सोचा भी नहीं होगा कि आ, ये जर्नी मेरे लाइफ में इस पर्सन के साथ स्टार्ट हो सकती है। You have a egoistic person, भैया है ईगो वाले वो, ओके, या आप ईगो वाले हो, दोनों में से कोई एक तो है जो है ईगो वाला, एकदम एकदम लाइक हो जाते हो नाराज, छोटी छोटी बातों पे आ जाता है गुस्सा, कोई बात नहीं। आपका रिलेशनशिप पॉजिटिव से भी गुजरा है, नेगेटिव से भी गुजरा है, तभी भी खड़ा रहा है, तभी भी खड़ा रहा है ये रिलेशनशिप, और आगे भी खड़ा रहेगा ये relationship. There will be people who will help you out, there will be people आपको पता है आपको आ, कभी डिवाइन के थ्रू डिवाइन खुद तो नीचे नहीं आएँगे आपकी हेल्प करने ऑफ़ कोर्स उनके थ्रू कभी कोई इंसान के रूप में कभी किसी के रूप में कभी किसी के रूप में फैमिली के रूप में पंडित के रूप में किसी के रूप में आपको हेल्प मिल जाएगा। You you will be able to have that thing you will be able to have that energy okay so जब हम बात करते हैं क्या आपके पार्टनर आपको प्यार करते हैं? हाँ करते हैं। और उसको करने के लिए वो जिस लिमिट तक जा सके जाएँगे। और जब नहीं कर पाते ना चीज़ें आपके लिए तो ये पर्सन अपसेट हो जाता है। इसको नहीं समझ में आता मैं क्या करूँ जिससे मेरा रिलेशनशिप बिल्कुल परफेक्ट रहे। मैं क्या करूँ जिससे मैं उस रास्ते पे चल सकूँ जिस रास्ते पे मैं चलना चाहता हूँ। कुछ बंधने हर रिले हर हर इंसान के ऊपर होती है, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी हर इंसान के ऊपर होती है। फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हो गए कि भैया पैसों की दिक्कत है, अभी शादी करोगे या अभी कुछ ऐसा करोगे, आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा अर्न करता है, कम अर्न करता है, या चीज़ें रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कुछ चीज़ें पॉजिटिव हैं जो रोकती हैं, कुछ चीज़ें नेगेटिव है जो रोकती हैं, किसी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। जितना प्यार है ना और मुझे थोड़ा कम एज का प्यार नज़र आ रहा मतलब लाइक मे बी आप कम एज के हो या बहुत कम एज से एक दूसरे को जानते हो। ओके तो अभी तक स्टैंड कर पाए ना, आगे भी स्टैंड कर पाओगे। आगे भी स्टैंड कर पाओगे। Trust me the divine will help you the divine will help you आपका रिलेशनशिप बुरे से बुरे फ़ेज़ से भी निकल के आ जाएगा। बहुत गंदे से गंदे फेजेस से भी गुजरोगे ना, निकल जाएगा। It is a very happy reading I can tell you you have a card of immense love immense romance immense connection बहुत ज़्यादा कनेक्शन बहुत ज़्यादा लव बहुत ज़्यादा केयर बहुत ज़्यादा कंसर्न इससे ज़्यादा आप अपने लाइफ में और क्या चाह सकते हो? ओके, जब आप साथ रहते हो तब आपको ऐसा लगता है यही मेरी दुनिया है यही मेरा सब कुछ है। इसी पर्सन के साथ मैं सेलिब्रेट कर सकती हूँ इसी पर्सन के साथ मैं खुश रह सकती हूँ या रह सकता हूँ। यही पर्सन है जो आपको सारी खुशियाँ ला के देता है। This lovers card how can be doubt कि देर इज़ नो लव और अगर आपका प्यार सच्चा है तो सच्चा प्यार हमेशा ही मुश्किलों से होके जाता है। हालाँकि आपके केस में मैं ये ज़रूर कहूँगी कि बड़े बड़े प्रॉब्लम्स आए भी होंगे और आगे भी आएँगे बट हमेशा हमेशा गिर गिर के उठेगा आपका रिलेशनशिप ये आपके लिए कोई भी स्टेप ले सकते हैं, कोई भी बोल्ड स्टेप ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। पैशन है, एक्साइटमेंट है आपके रिलेशनशिप में, पॉजिटिविटी है, पॉजिटिव है आपको लेकर के, आपके बारे में अच्छी चीजें सोचते हैं। ये खुद ये पर्सन आपसे शादी करना चाहता है, आप बोलो, खुद आपके साथ रहना चाहता है। हाँ, डार्क फेजेस जब आपके रिलेशनशिप में आएँगे ना, मुश्किलें जब आएँगी, तब बड़ी बड़ी मुश्किलें आएँगी। इसलिए मैंने कहा कि कभी भी मुश्किलें आए, कभी भी प्रॉब्लम्स आए, क्विक क्विक एक्शन लेना, एकदम दिमाग मत लगाना, मतलब दिमाग तो ऑफकोर्स लगाना, ऐसा नहीं है कि कुछ भी कर देना, दिमाग लगाना मगर क्विक एक्शंस लेना। कभी ये मत सोचना कि खत्म हो जाएगा, नहीं खत्म हो सकता। अगर आप मैनिफेस्ट करोगे खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो हो जाएगा। क्योंकि इस रिश्ते की ना नींव ही ऐसी जुड़ी है। पास्ट में भी आप देखो बहुत बार आपका ब्रेकअप हुआ होगा, बहुत बार चीजें स्टार्ट हुई होंगी, बहुत बार सिचुएशंस खराब हुए होंगे, बहुत बार चीजें बैक टू नॉर्मल आई होंगी। है जिद्दी है ये पर्सन, अपने बात को मनवाने के लिए आपके सामने किसी भी हद तक जा सकते हैं, किसी भी हद तक जा सकते हैं, जिद्दी है। मगर इसका मतलब ये नहीं है कि वो गलत जिद करेंगे, वो गलत जिद नहीं करेंगे, वो अपने प्यार के लिए किसी भी वो तक जा सकते हैं। आप दोनों के बीच में लड़ाइयाँ होंगी तो उस टाइम वो जीतने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। हाँ, ये सब सिली चीजें हैं, इनका मैटर नहीं करता है कि आपके बीच में लड़ाइयाँ हुई तो वो जीतने के लिए किसी भी लिमिट तक चले गए, कोई बात नहीं, जीत जाने दो, जीत जाए पार्टनर। आप आइदर वेज पार्टनर तो अपने ही है ना, तू जीत मैं जीत, बात एक ही है। देखने में आपके पार्टनर और आप सुंदर दिखते हो, ओके। अपने फीलिंग्स को लेकर के ना एक्सप्रेशन में इनको थोड़ा दिक्कत होता है। तो अब आपके साथ तो ऐसा लव का रिलेशन है कि आप दिक्कत नहीं होती होगी, आप प्रॉब्लम्स नहीं होती होंगी, स्टार्टिंग में होती होंगी, ओके। ये आपका कोई ओल्ड फ्लेम भी हो सकता है, पुराना आशिक, पुराना पुराना प्यार, बचपन का प्यार, कम एज का प्यार, बहुत पुराना रिलेशनशिप, पाँच छह सात साल पुराना रिलेशनशिप, स्कूल का रिलेशनशिप, एक्स, कोई ऐसा पर्सन भी हो सकता है। अब जरूरी नहीं है सबके लिए हो, बट हो सकता है, ओके। मगर जैसे अभी तक आपने अपने रिश्ते को खड़ा रखा है, वैसे ही अगर आप अपने रिश्ते को खड़ा रखते हो तो trust me, you will be able to sail through it. वो आपके बारे में जो फील करते हैं ना, there is a lot of passion in your relationship. भर भर के पैशन आए हैं, खूब रोमांस करते हो आप लोग। And romance is not only physical, romance कभी भी बस फिजिकल नहीं होता है, रोमांस इमोशनल भी होता है कि अगर हम आपसे बात कर रहे हैं और हमें आपसे बात करके ना ऐसा लग रहा है कि हम अपने आप को खोल पा रहे हैं बिना जजमेंट के, वो भी एक रोमांटिक मोमेंट है।
ओके और आप दोनों अगर साथ रहते हो ना तो ट्रस्ट मी आप दोनों का रिश्ता बहुत आगे जाएगा, बहुत आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होगा। आप दोनों के रिश्ते में जैसे आप रहोगे ना साथ में तो आप लोगों को ना बहुत प्रॉफिट्स होंगे। लाइक आप दोनों एक दूसरे के लकी चार्म हो लकी चार्म और क्या चाहिए ज़िंदगी में? भाई लवर्स कार्ड आ जाए जब हम ये पूछे कि क्या आपका पार्टनर आपसे प्यार करता है तो गुड न्यूज़ तो वहीं से आ गई, अब और क्या चाहते हो ज़िंदगी में? तो of course this person loves you this person ये पर्सन आपसे प्यार करता है, आपके लिए स्टैंड लेगा, आपके साथ खुश रहता है और आपके साथ खुशियाँ मनाना चाहता है। छोटी छोटी चीज़ों को इग्नोर कर दीजिए, जाने दीजिए। जहाँ प्यार होता है, वहाँ टकरार भी होता है, उन टकरारों को जाने दीजिए। बहुत डार्क फेजेस आएँगे, बहुत बार गिरोगे, बहुत बार उठोगे। गिरोगे ना तब याद रखना, मेरी बात याद रखना कि गिरोगे तो डिवाइन आपके नेचर को रिलेशनशिप ऐसा बना के भेजा है कि आप उठोगे ज़रूर, फिर से एक नई जर्नी स्टार्ट होगी। जितना पुराने प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करके माफ़ करते जाओगे, सॉर्ट आउट करो, माफ़ करो, सॉर्ट आउट करो, माफ़ करो, उतना बेहतर है। थोड़ा ईगो है, ईगो मसाज देते रहा करो and take stand for your relationship, चाहे जो भी हो टेक स्टैंड। साथ में रहोगे ना आप दोनों की इतनी उन्नति होगी कि आप देखना बहुत उन्नति होगी। तो I hope कि ये थर्ड पाइल जिन लोगों ने चुना, थर्ड पाइल उनके लिए रीडिंग काफ़ी अच्छी आई है। तो हँसते मुस्कुराते हो मुझे भी ये रीडिंग करते हुए बहुत ही अच्छा लगा, अच्छा महसूस हुआ। तो ज़रूर अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मुझे बताएँ कि आपको रीडिंग कैसी लगी। Take care, see you soon, see you again. नमस्ते, अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहे। Take care, see you soon, see you again. नमस्ते, बाय बाय।